किसे नी कर खूब का है जो के फना बला चाहता है वो दुरियोधन है। जो अपनों का बला चाहता है। वो सब का बला चाहते हैं। वो अपने यूट्यूब चैनल केवी रासी फल में दोस्तो दोस्तो हैं इस वीडियो में आज का समपुन राशिपल बताएंगे अगर दोस्तो आपके भी कुम्बराशी है तो दोस्तो वीडियो को पूरा देखें दोस्तो आज बुद्वार है गरपती महराज का दीन है दोस्तो कॉमेंट में जैगरपती महराज अवश्य लिखना दोस्तो जो इस वीडियो को सबसे पहले लाइक करेगा गरपती मारज उनकी सारी वनों कामनाय पूर्ण ने करेंगे अगर दोस्तो आप पहली बाद चान पे आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को ओल पर सिलेट करें जिससे हमारी सबी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे दोस्तो सबसे पहले आज आपको बताएंगे आज के चानक के निती ग्यान के बारे में चानक के जी बताते हैं आपके अंदर हैं ये चारगों उर्त प्रेम और विवा के रिस्ते में कभी नहीं होंगे या सफल चानक कजी के मुताबलिक अपने रिष्टे में मिठास लाने और लंबे समय तक उसे सपलता पुर्वक चलाने के लिए प्रेमी या पती में चार गुनों का होना आविशक है आईये जानते हैं पूरू से कुछ चार गुनों के बारे में दोस्तो मनुर्श के लिए प्रेम और बैवाही की रिस्ता पवित्र माना गया है हमेशा मनुर्श यहास होसता है कि इन दो रिस्तों में वे कभी विफल ना हूँ चानक के जी ने भी अपने चानक के निती में इस बात को उलेक किया है कि प्रेमी को कैसा होना चाहिए चाराकजी के मताबलिक अपने रिष्टे में मिठास लाने और लंबे समय तो सपलतपूर वक चलाने के लिए प्रेमी या पती में चार गुन होने का आवशक होता है प्रथम बताते हैं कि जो वेक्ति महिलाओ को सम्मान की नजर से देखता है और उनके महतों को समझता है वो अपने रिष्टे में कभी असपल नहीं हो सकता प्रेमी का अपने प्रेमी के इस भाव को देखकर या सोचती है कि अगर उसका पती या पार्टनर जब अन्य महिलाओ को इतना सम्मान देता है तो उसके लिए वो कितना करता होगा दूसरा वे बताता है कि एक प्रेमी में इस आदत को सबसे महतों माना गया है उनके मताबलिक अगर एक व्यक्ति प्रेमी का या पत्नी के लाव किसी भी पराई महिला के प्रती आकरसित नहीं होता और उसे गलत नज़से नहीं देखता तो वो जीवन पर अपने प्रेमी को बचापाने में शफल साबित होता है ऐसा करने वाले प्रेमी के मन में दिखावा नहीं होता और ये गुड उसके रिष्टे में विश्वास प्रता करता है तीसरा वे बताता है कि जिस व्यक्ति पर प्रेमी या पत्नी को इतना विश्वास रहता है कि वो किसी भी हालत में उ तो अच्छा का भाव मिले तो आपके साथ हमेशा खुश रहेगी चौथा वे बताते हैं कि प्रेम के रिष्टे में प्रेमी का या पत्नी की संतुष्टियम होती है जो प्रेमी अपने पार्टनर को बहुत इक सुख के साथ सारे इक सुख प्रदान करता है वो अपने तो हमेशा की तरह एक लाइक सरूर कर देना अब बात करते हैं दोस्तो आज के पांचांग की आज का पांचांग है तीजुन दिन बुद्वर आज के टीटी है शरष्टी आज का नच्छतर है पूर्वे बादरपत पच्चल रहा है क्रिष्णपच मा असान है दोस्तो आज सुरुदे उदय होंगे 5 बच के 11 मिनट पर सुरुदे वस्त होंगे 6 बच के 22 मिनट पर दोस्तो आज का सुप समय है 5 बच के 43 मिनट से 7 बच के 23 मिनट पर और दोस्तो आज का सुप समय है 11 बच के 34 मिनट से 12 बच के 28 मिनट पर आज कुमरासी वालो का सुप बंक एक है अब करते हैं दुस्तों के कुमराशिवल बारे में कैसे रहेगा आपका आज का दिन आए जानते के लिए बैपार में आज उन्हें समय दिन भी आपको सीखना होगा, नहीं तो रिष्टे तूट सकते हैं, आपको मैसूस होगा कि साधी के वक्ति ये गए सारे वादे सच्चे थें, आपका जीवन साते ही आपका हमदम्ब हैं, आज का दिन परिवार के साथ बिताने के लिए विशेश रूप से आपको यह जान कर आश्चर होगा कि आपने इन परिवारिक सत्रों में कितना खुश सीखा है, इस समय आपको अपनी मानसिक सांति प्राप्त करने के लिए अध्यात्मिक्ता का सारा लेना चाहिए, ऐसे लोगों को खोजने की कोशिस करें, जिनका जुकाव अध्यात्मिकी ह आप या तो मोटापे से परिशान है, या फिर जीवन के कुछ विशेज घटनाव से, इसलिए आप कहीं भी फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कुछ अच्छे वन वा विचार आपके द्वारा आपके साथी तक पहुँचे हैं, अपने कई बार अपने साथी को ये बताया है, कि व आपको नौकडी का प्रस्ताव मिल सकता है, जो कि आपके छेतर से अलग होगा, आपको दोनों छेतर को आपस में तोलना होगा, ताकि आप सही कैरियर का निन्नाई ले सकें, अलकि ये आपके लिए काफी चुनोती पुन होगा, पर आप पूरी तरह से अपना कारे छेतर को मत भी ले सकते हैं, कि कौन सा करे छेतर आपके लिए अधिक उप्यूकत है, नौकडी में आगे बढ़ने के लिए आप करी मेनद कर रहे हैं, पैसा सायद आपके लिए बड़ी जरूरत है, उदार समदे समस्चाओं को सुल जाएं, और खर्च करने की बजाए पैसा बचाने के प्रवरिटी विक्षित हो सकती है, आपके द्वारा लिए गए विचार से निन्न, पूरे मैने आज आज आपको मददगार रहेंगे, अगर आप अपने अतिस से बहार निकलने में समरते हैं, तो आप अपने जीवन की हर समस्चाओं से बहार निकलने में समरते हैं, बैं जीवन आज आपको साथवे आस्मान में ले जाएगा अब आपकी छमताय और व्यक्तिकत पूरे आक्रिशन में हैं प्रकासन और मीडिया छेतरे से जुड़े लोगों के लिए यह समय विजय और उस्सा से कम नहीं है आपका कैडियर आज पूरी तरह से उजवल है और आपकी योग्यता आपको हर जगा पैचान दिलाएगी ता पर आया संकट आपकी यातरे की योजना को रद करने का कारण बन सकता है अपने जीवन साथी को खुश करने के लिए उन्हें उपवार देना ना भूले जैसे को या आभूसन या नपसंदीदा चीज वैसे इन महेंगी च चेहरे की एक मुक्सकान भी कहड़ा सकती है आज फिजूल खर्ची आपकी ये परभारी पर सकती है अपने फालतू खर्चों को कम करें और लालाच या भाबुक असुर अच्छा से अपने रिष्टे को खराब न करें इससे आपके और आपके साथी के भी दरारा सकती है जर प्रति माराज आपकी जरूर सुनेंगे आपके सारे कश्ट दूर करेंगे दोस्तों रूत की कुम्राशी फल देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ओल पर करें जिससे हमारी सबी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे आपका दिन नमस्कार दोस्तों रादे करिशना